स्वागत है आपका मेरी एक और नई वीडियो में। तो भाई आज आप देख सकते हैं मेरे साथ है फिर से MG की Windsor EV। अब आपने MG Windsor EV की मेरे चैनल पे ऑलरेडी काफ़ी सारी वीडियोस देख ली हैं, हमने आपको डिटेल्ड वॉक अराउंड दे दिया, नाइट में कैसी दिखती है MG Windsor EV, कैसा लाइटिंग सेटअप है वो मैंने आपको दिखा दिया। और आज मेरे साथ जो MG Windsor EV है वो इसका एक्सेसराइज्ड वर्जन है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप भी MG Windsor EV को खरीदते हैं तो कौन-कौन सी accessories लगवा के अपने हिसाब से इस गाड़ी को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो अगर आप भी MG Windsor EV की accessories के बारे में सारी जानकारी चाहते हैं, उसके क्या-क्या प्राइसेज हैं वो जानना चाहते हैं, तो इस वीडियो को एंड तक पूरा जरूर देखें। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और बात कर लेते हैं फ्रंट प्रोफाइल की accessories के बारे में। तो फ्रंट प्रोफाइल कंप्लीट आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो पहली एक्सेसरी इस कार में आप इंस्टॉल करवा सकते हैं वो है फ्रंट ग्रिल गार्निश। तो ये ब्लैक कलर का एलिमेंट विद मॉरिस गैरेजेस की आपको ब्रांडिंग मिल जाएगी, जिसका प्राइस है 2400 यानी कि लगभग चौबीस सौ रुपये। बाकी नेक्स्ट एक्सेसरी जो आप अपनी गाड़ी में लगवा सकते हैं वो है ये बम्पर कॉर्नर प्रोटेक्टर्स। तो ये आपको पता है आपके बम्पर्स के कॉर्नर को प्रोटेक्ट करते हैं, तो पूरा सेट आ जाएगा टोटल चार पीसेस का, जिसका प्राइस है थर्टीन हंड्रेड यानी कि तेरह सौ रुपये। बाकी आप भाई डीआरएल की गार्निशिंग भी लगवा सकते हैं, जो कि अगेन एमजीए की जेन्युइन accessories में आपको मिल जाएंगी। तो ये आप देख सकते हैं दो इंडिविजुअल आपको पार्ट्स मिल जाएंगे, जिसके लिए आपको टोटल वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड सेवेंटी five यानी कि लगभग पंद्रह सौ पचहत्तर रुपये पे करने पड़ेंगे। तो ये तो बात हुई फ्रंट प्रोफाइल की accessories के बारे में, और चलिए बात करते हैं साइड प्रोफाइल की accessories के बारे में। अब साइड प्रोफाइल की accessories के बारे में बात करें तो हालांकि यहाँ पे कुछ ज़्यादा accessories नहीं लगी हैं, लेकिन स्टिल मैं कुछ बेसिक accessories जो होती हैं उनका प्राइस आपको बता दूंगा। सबसे पहले तो आप रूफ रेल गार्निश देख सकते हैं, जो कि आप 5400 यानी कि पाँच हज़ार चार सौ रुपये में लगवा सकते हैं। बाकी हाँ, डोर वाइजर आपको पता है बारिश के मौसम में काफ़ी काम आते हैं, तो डोर वाइजर अभी इस गाड़ी में नहीं लगे, लेकिन मैं आपको प्राइस का आइडिया दे देता हूँ। डोर वाइजर की जो पूरी किट आती है उसका प्राइस है थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड यानी कि तीन हज़ार पाँच सौ रुपये। बाकी साइड प्रोफाइल में आप व्हील आर्क क्लैडिंग भी लगवा सकते हैं, तो आप देख सकते हैं ये चारों व्हील आर्क पे आपको ये गार्निशिंग मिल जाती है और प्लस ये आपके व्हील आर्क को प्रोटेक्ट भी करती है। तो इस पूरी किट के लिए आपको फोर थाउजेंड रुपीज़ पे करने पड़ेंगे। एंड साइड प्रोफाइल में अगेन प्रोटेक्शन के लिए एक और एक्सेसरी जो आप लगवा सकते हैं, जो कि है ये डोर साइड बीडिंग। तो चारों डोर्स के लोअर पोर्शन में ये डोर साइड बीडिंग लग जाएगी, जिसके लिए आपको थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड यानी कि तीन हज़ार पाँच सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। तो साइड प्रोफाइल की accessories के बारे में मैंने बता दिया। बाकी ये जो आप एक्सेसरी देख रहे हैं, हालांकि इसका नाम टेल लैंप एक्सेसरी है, लेकिन ऑब्वियसली आपको साइड प्रोफाइल में दिख रही है, तो मैं यहीं पे आपको बता देता हूँ। तो टेल लैंप गार्निश के लिए आपको नाइन हंड्रेड नाइन्टी यानी कि नौ सौ नब्बे रुपये पे करने पड़ते हैं। एंड बात करें इंटीरियर्स की accessories के बारे में, तो सबसे पहले तो भाई आप देख सकते हैं कार में एंट्री एग्जिट करते टाइम जो कार की बॉडी पे स्क्रैचेस वगैरह आ जाते हैं ना, तो उसकी प्रोटेक्शन के लिए आप ये स्कफ प्लेट्स लगवा सकते हैं, जिनका प्राइस है वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़। बाकी भाई कार के फ्लोर को भी आप डस्ट एंड डर्ट वगैरह से प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको थ्री डी मैट्स का ऑप्शन मिल जाता है। एंड यहाँ पे सबसे अच्छी बात मुझे ये लगती है कि आपको पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये में यहाँ पर आपको अंदर कैबिन के लिए तो मैट्स मिलते ही मिलते हैं, साथ ही साथ बूट के लिए भी आपको प्रॉपर थ्री डी मैटिंग मिल जाती है।
बाकी इंटीरियर्स में भाई इतनी बड़ी स्क्रीन मिलती है तो उसकी प्रोटेक्शन भी तो बनती है ना, तो एम जी ए की आप जेन्युइन एक्सेसरीज से स्क्रीन प्रोटेक्टर भी ले सकते हैं, जिसका प्राइस आप मेरी वेबसाइट पर जाके देख सकते हैं। तो कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बाकी जैसे कि मैंने आपको बताया MG Windsor EV में आपको चार पांच एक्सेसरी के पैकेजेस भी मिल जाते हैं। तो अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं किस पैकेज में कौन कौन सी एक्सेसरीज मिलती हैं तो आप मेरी वेबसाइट www.autodate.in checkout कर सकते हैं। वहाँ पे मैंने डिटेल्ड आर्टिकल ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है। तो चलिए इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ। तो गाड़ी चलाते समय सीट बेल्ट और बाइक चलाते समय हेलमेट लगाने में बिल्कुल ना शर्माएं, ये आप ही की सेफ्टी के लिए है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.